पिला मने आमें रिबिजन क्लास रे आजी डिस्कुशन करीबा टायरेक्ट आड इंडियाड स्पीच एहा पुरबोरू बाके तका ग्रामार चाप्टर आमें कॉंप्पिली करीछा है चे तुम्हें आई बोटन ओपर क्लिक करकी सेसो वीडियो देखी परीबो वीडियो कुला पुछन देखी लाइक, कमेंट आव स्यार करीबो वो सब्सक्राइब अधर माध्यां 10A सेट्रे मोडल कुश्चिन वीडियो देखी पर देखी पर थीबो तुम्हें आगरू नोट डाउनलोड करीचा जिव माने भी नोट डाउनलोड करीण देस्क्रिप्सान ने लिंक दि ता सहीत एक्सफ्लानेटोरी डोट समध्यां रहीची कौन पाई आणसर हेला थाकू सुन्दर हाबरे बुझा हैची तो तुम्हेको निश्चितभा परे बुझा पडिवो एस वो कुश्चिन नो आणसर येबों एक्जामर जित्ताबल एई टाइबर कुश्चिन आसीवो निश्चेतभाव बले तुम्हारो ठीक ही हाबो एतिरे कॉणोंसी असर विधान आही तो आउ किछी क्वेश्चिन आमें डिस्क्रिशन करीबा तुम्हें समस्ते पर्थमात असुटी क्वेश्चिन कुनी जो मनुर करी आंसर करीबास परे चेक करीनियो एबों आंसर कहीं कह देखिवा प्राक्टिस पाइं सा नमर वन ही से टू मी गुट लॉख देखिवा रूति बार्थमा डारी निया स्पीच न वीडियो अपरड ही ची नोट मध्य अपरड ही तुम्हें तुम्हें स्वास्ते डानलोड करीनियो जो मने करीन अ अधर इडालिट स्पीच अब अप्सान ची हवा अंसर सो मन्रक्याग पड़िवा मेमराइजिंग क्वेश्चिने सोब बुजिवा कम मन्रक्यवा बेशी सो बहरी एग्जाम्पल देचे आमें बहरो थारो हवा नमबर टू he said hello where do you live? in indirect speech the reporting verb said is replaced by ट्याज देख पर्तव में समस्ते he said direct speech अचे hello सो जेतो hello कराऊची तो भर्ब जहार रहीची reporting भर्ब बदलारे आमें कोण ही उच करीवा? asked, wished, greeted, exclaimed सो अंसर हब ग्रीटेट ओके अभिनांदन जेतो जोना आओजी हेलो को हाओजी नंबर थ्री अल्टी अल्टी स्टुदेंस सेट द्याट द्यास होम्वर्ख ए हाब डॉन, ब हाड़ डॉन, सी हाज बिन दूइंग, ड हाब बिन दूइंग सो अंसर हब, अल्टी स्टुदेंस सेट द्याट, दे हाड़ डॉन, जेतो इक पोटिंग बहर बेटी सेट अची राइंडियाल स्पीच सो सेट थी अमारो टेंस चेंज हब रिपोटेट स्पीच राओ, सो हाब डॉन के बहले हब नाहीं इंग, शेड पास्ट तेले आमरो पास्ट रहीर हाईब जो हाड़ डॉन हाब ओके आरो डिर्ट स्पीच हाईट ले इतान्ता, आ सुदेंय का अल्डॉन अल्डûtी स्टेंट ना अंग रम यां वाग्ण हाब डॉन होमवार्ग, सो वी हाब डॉन ही थान था तो एठी हब आ थे हार डॉन जो तमें कनभर्ट कलें इंडारिट स्पीच को ओके बुझे होची ना बुझे होची कमेंट करिबो नावर फू, दो एंसी सी टीचर सेट मार्चन बोईज ऑन इंडारिट सेट मार्चन बोईज को शीन बार बार पडिवा तो कोषिन बार जो आए-Dhi एंसी सी टीचर कमन्द करण दीच को अफसट एंसी तमे ठीक मारिवा आणसी सी टीचर कमांद ऑड़च दो मार्चन बोईज को नावर पडिवा she said that she had been to her uncle's house , she said that she had been to her uncle's house a yesterday b the day before c the previous day d the day before or the previous day so answer our option d the day before the previous day number six the teacher asked me if i had done my homework in indirect speech this sentence is yes the teacher asked me to have a direct speech so answer about the teacher said to me okay so the teacher said to me , double inverted , start so if you want to ask our indirect speech question then yes no question okay so this verb is hard done when asked reporting verb so verb tense change and hard done then direct speech about have okay now i wrote you wrote you okay so answer about the teacher said to me have you done your homework? , अप्पत्य पाउचालली you हाईगल्य आई internet speech रे टीरे टानी पव्वर्चाकी नहीं पिला मने यहुख काके फ़तरलीक की कर और यहीली बुजी बजीवाद्यू वर अजह हें तुम्हें अको इंटर स्पीच रे कानबर्ट करो एपर जानी बरिवो उपरे जहां इंटर स्पीच अची ताह राइट की नाहीं चाह नंबर अप्चन ए ही हाव नंबर 7 वे जनरली उस भर्ब्स लाइक आस्क अडर रिक्वेश्ट आडवाईज एट्सेटर तु सपोर्ट करे बापाईं को सेंच को रिपोट करे आपाई ना इंपरेटिव सेंच को अप्शन बी नंबर 8 फार्दा सेट आट तु सोन रिजि इस नाट चेंज़ इन्ट पास्टेंस बिकास तम्याटर रिपोटेट इस द्यास दखाच मस्ते जे भादर सेट रिपोटिंग भर्ब सेट पास्ट तिले मद्यों राइजेस चेंज है नाही बहर सेई प्रेजेंट सिंपूल रे अच्छी तो कॉन पाई हेला बरी सिंपूल इचा रिपोटे इँट पाईजे उनिवर्सल तूथ में पधीचे जदी रिपूल अग्षाल पाईजे जेगर रिपीकाल तूटे शाइंटिफिक तूथ थिवस्ट ताहाले रिपोटिंग भावर पास्टर तिले मद्यों रिपोटेट स्पिच्छ हों तेंज चेंज नाही so option A universal truth एटा, the sun rises in the east, no knows the universal truth, option A number nine, father said to Gopal, when will you go to school? which is the indirect speech of this sentence and uh, the indirect speech is the correct, father said to Gopal, when will you go to school? it was a WH question, so father asked Gopal, ok फेन रहिला यूटा चैन्जेश हे जिवो ही कु रमाइट बुझ पारुचो देन उड विल हे जिवो उड ही जिवो उड ही उड गो तो स्कूल सो अप्शन बी हुचि राइट अंसर तो मैं अप्शन को यह वड ही कुश्चिन आचिले बारां बारा पढ़िवो चैन्ज करिवो देखिवो तो अपर कन्फर्म हेला पर जाएए अंसर कोल बुलेवो ओके सो फादर आस्क्ट कोपाल वेन ही उड गो तो स्कूल No.10 Please help me cross the road the blind man said to me The entire speech form of the sentence is this Please help me cross the road तोन वीट रीवेड कोला हुचि Okay The blind man requested me to help him cross the road बुचेलेट रीवेड रीवेड नेक्ना रीवेड रीवेड ही कोला हुचि The blind man requested me to help him cross the road वुचेलेड डुस्वटी लीवेड ही णस्रम जिया ही उके समस्थय मोठ करीवो, नोरू करता रहे तर्टेंशी सभड कीच similar parallel questions तुमानको पाइँ धिया हिछी समस्थय निज़म नोरू first करी नियो, जोबंनो नोड़ूड करी नोड़ूड करो येभग सी 10-10 गुष्चिन माण तुमानको पाइँ धिया हिछी तो में देखिबा उतिवा, okay, so आमें discussion एबे करीबा, he called me a liar, so answer हाब मन्रोखिबा, he said liar, option A, number 2, we use dash to emphasize the intensity of exclamation in the indirect speech, we use very, आमें भेरी उज करू, बहर देची मन्रोखिबा, he said hello, where do you live, he greeted me and asked me where I lived मन्रोखिबा पिला मन्ने, जे तो hello अची, greeted me and asked where do you live, तावर पाचर चिके उंट रोखुच, where do you live, तो आश्क्ड हला, मी फुन लागिला, होयर बसिला, यूटा हेगला चेंज आई, then do live present simple अची, तक आफरमेटिव करीगी past simple कले, जे तो भार्ब अची said, so where I lived, so option B, he greeted me and asked me where I lived, is the right answer, number 4, he said good luck, in indirect speech the reporting verb said is replaced by dash, so he reported, reporting verb said, जे तक उठीग नगान हाब न, विस्ठ हाब, जे तो good luck, विस्ट कराऊची, so the number option B, the man told that he dashed the next day, he told reporting verb, so change about tense, so the answer would come, the old man said that he goes for a work every morning, parallel question although this sentence is in indirect speech, goes is not changed into past tense, goes into past tense, so he is not, why am I doubt? so the answer is, okay number 7, the man said that he had repaid the loan, Yis, so answer about the month before, or the previous month, of Sunday, she said How dream 2000 आसवाक्ष अच्यू चिकैन का ते लिए अच्मेल 50 क के अच्छू साध्युट खी अच्यां पार शाड़ा स खी टैसंगेुड पेलियए मी जेतु अड़ाइस कराओ जी आँसर मादर अड़ाइस्ट मी नॉट तु लीब तु लीब तु लीब तु अनलॉक्ट नॉबर टेन हर फ्रेञ्ट सेट तु हर वेन दिद यू गो तु स्कूल अरव इंडाइस्विच कान ना अंसर अब काउड फिलामने अप्शन C, her friend asked her, okay, question कराएची, when she had gone to school, when she had gone to school, when she had gone to school, when did you go, did you go, past simple, had gone to school, so option C, right answer, okay, ओए, ओए मार से अनसर सीट मान धिया हैची, okay, video देख्यों देख्यों लिश्ता वर भर लागे थिवो, बहुत की सीखे थिवो वीडियो रू, okay, भिलामने मोँ कुई क्लिक को हुँची, तो देख्यों अब भुजहाँ चिश्टा कर वीडियो एगन अन एगन देखो, उर फल दा सीखद देख 국णार है